हेलो एवरीवन, मेरा नाम है दुग्गल और आप देख रहे हैं Duggal Education. और आज के इस टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे General knowledge Part 1 के बारे में, जो आपके आने वाले Competitive Exams में काफ़ी हेल्पफुल होगी आपके लिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आपका आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, entomology is the science that study. Entomology किस चीज़ की स्टडी को कहा जाता है? आपका फर्स्ट ऑप्शन है बिहेवियर ऑफ ह्यूमन बीइंग, इंसानों के व्यवहार की स्टडी को। सेकंड ऑप्शन है इंसेक्ट, कीड़ों की स्टडी को। थर्ड ऑप्शन है origin of history of technical and scientific term, तकनीकी और वैज्ञानिक शब्दों के उत्पत्ति और इतिहास की स्टडी को, या फॉर्मेशन ऑफ रॉक, चट्टानों के निर्माण की स्टडी को। तो जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं कि हमने इंसेक्ट की एक पिक्चर आपके लिए यहाँ पर लगाई है। तो एंटोमोलॉजी इसी की स्टडी को कहा जाता है, यानी स्टडी ऑफ इंसेक्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, Garampani sanctuary is located at. Garampani sanctuary कहाँ पर स्थित है? तो आपके ऑप्शन है जूनागढ़ गुजरात, दीपू आसाम, कोहिमा नागालैंड और गंगटोक सिक्किम। तो आपका राइट आंसर है दीपू आसाम में है। और जो पिक्चर लगाई है ये गरम पानी सेंचुरी है, ऐसी दिखाई देती है ये। और ये कहाँ पे है? दीफू आसाम में। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, Grand Central Terminal Park Avenue is world. जो Grand Central Terminal Park Avenue है वो दुनिया का सबसे बड़ा क्या है? तो आपका फर्स्ट ऑप्शन है लार्जेस्ट रेलवे स्टेशन, सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन। ऑप्शन बी है हाईएस्ट रेलवे स्टेशन, सबसे ऊंचा रेलवे स्टेशन। और ऑप्शन थर्ड है लॉन्गेस्ट रेलवे स्टेशन, सबसे लंबा रेलवे स्टेशन। या डी ऑप्शन है नन ऑफ दीज। तो सबसे पहले जो Grand Central Terminal Park Avenue है ये है न्यूयॉर्क में, जो है यूएसए में। और आपका सही जवाब है ये है लार्जेस्ट रेलवे स्टेशन, यानी दुनिया का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, for which of the following discipline is Nobel Prize awarded. Nobel Prize निम्नलिखित में से किस विषय के लिए दिया जाता है? आपके ऑप्शन है फिजिक्स एंड केमिस्ट्री, फिजियोलॉजी और medicine, literature peace and economics, या ऑल ऑफ द अबव। तो फ्रेंड, जो नोबेल प्राइज़ है, जो physics, chemistry, physiology, medicine, literature, peace and economic, इन सभी के लिए ये दिया जाता है। तो all of the above is your correct answer. चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, Hitler party which came into power in 1933 is known as.
हिटलर की सत्ता जब 1933 में आई तो इसे किस नाम से जाना गया? तो आपके ऑप्शन है Labour Party, Nazi party, third option है क्यू कैलकस कलियन और लास्ट ऑप्शन है डेमोक्रेटिक पार्टी। तो हिटलर पार्टी को जाना गया नाजी पार्टी के नाम से। और ये जो पिक्चर में आप देख रहे हैं तो यहाँ पे खड़ा हुआ है ये पर्सन, ये है हिटलर। और ये इसकी पार्टी जब बनी थी तब की पिक्चर है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है Epsom England is the place associated with. Epsom England में एक प्लेस जगह का नाम है, ये किस चीज़ के लिए मशहूर है? क्या ये हॉर्स रेसिंग के लिए मशहूर है, पोलो के लिए मशहूर है, शूटिंग के लिए मशहूर है या स्नूकर के लिए मशहूर है? तो जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं कि यहाँ पे घोड़े दिखाई दे रहे हैं, तो इसलिए जो इप्सम इंग्लैंड है ये हॉर्स रेसिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये क्वेश्चन भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, first human heart transplant operation conducted by doctor Christiaan Barnard on Louis Washkansky was conducted in. Louis Washkansky पर डॉक्टर क्रिस्टियान बर्नार्ड द्वारा आयोजित पहला मानव हृदय ऑपरेशन किस साल किया गया था? आपके ऑप्शन है 1967, 1968, 1958 या 1922। तो जो डॉक्टर क्रिस्टियन बर्नार्ड थे, जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रहे हैं ये डॉक्टर, इन्होंने मूवमेंट इन हिस्ट्री क्रिएट की थी, यानी सबसे पहला हार्ट ट्रांसप्लांट प्लांट ऑपरेशन किया था। और ये किस पर किया था? जो ये नीचे आपको दिखाई दे रहे हैं ये फर्स्ट पर्सन थे जिनके ऊपर ये किया गया था, और ये हुआ था 1967 में फ्रेंड्स। और जब ये किया गया था ऑपरेशन तो जो ये पेशेंट थे यानी लुइस वॉन्शकिनिस्की, ये सिर्फ 18 दिन तक ही जिंदा रहे थे। उसके बाद इनका जो इम्यून सिस्टम था वो वीक था, तो डबल निमोनिया के कारण इनकी 18 दिन बाद डेथ हो गई थी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, exposure to sunlight help a person improve his health because. अगर हम सनलाइट की सनलाइट की रोशनी में जाते हैं यानी प्रकाश में जाते हैं तो उससे हमारी हेल्थ कैसे इम्प्रूव होती है? तो आपके ऑप्शन है the infrared red light kills bacteria in a body, कि जो इंफ्रारेड लाइट आती है सन से वो हमारी बॉडी के बैक्टीरिया को मार देती है।
सेकेंड ऑप्शन है रेजिस्टेंस पावर इंक्रीजेस, यानी प्रतिरोध रोध शक्ति बढ़ती है हमारी इससे। थर्ड है the pigment cell in the skin get stimulated and produce a healthy tan. त्वचा में वर्णक कोशिकाएं उत्तेजित हो जाती हैं और एक स्वस्थ तन उत्पन्न करती हैं। And the last option is the ultraviolet rays convert skin oil into vitamin D. जो अल्ट्रावायलेट रेज हैं वो हमारी बॉडी का जो तेल है उसको कन्वर्ट कर देती है विटामिन डी में। तो आपका सही जवाब है ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है for the Olympic and the world tournament the dimension of basketball court is. Olympic और वर्ल्ड टूर्नामेंट के लिए जो हमारे पास स्टेडियम होता है यानी जो उसका कोर्ट होता है उसके डायमेंशन क्या होते हैं, कितनी लेंथ और कितनी ब्रेड्थ होती है उसकी। तो आपके ऑप्शन है क्या उसकी लेंथ 26 मीटर या 14 और ब्रेड्थ 14 मीटर होती है, उसकी लेंथ 28 मीटर या ब्रेड्थ 15 मीटर होती है। C option is 27 metre and 16 metre and D option is 28 metre and 16 metre. तो आपका राइट आंसर है 28 मीटर एंड 15 मीटर, यानी लेंथ होती है 28 मीटर की और ब्रेड्थ होती है उसकी 14 मीटर की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है guarantee to an exporter that the importer of his goods will pay immediately for the goods ordered by him is known as. एक निर्यातक को गारंटी है कि उसके माल का आयातक उसके द्वारा दिए गए सामान के लिए तुरंत भुगतान करेगा के रूप में जाना जाता है। आपके ऑप्शन है लेटर ऑफ क्रेडिट यानी L slash C, laissez faire और सी ऑप्शन है इन्फ्लेशन या डी ऑप्शन है नन ऑफ दीज। तो ये आपका जाना जाता है लेटर ऑफ क्रेडिट के तौर पर। This import this question is also very important for you guys. चलिए आगे देखते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। और if you have any doubt and question regarding these topic तो you may please comment us on comment section below. और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल Duggal Education को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें सो that हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन हमेशा आपको प्राप्त होती रहे। Thank you so much for watching these video. Thank you so much.